हेलो हीरोज, मैं विशाल DROLIA स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel engineers life DROLIA पे। तो हीरोज, इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा आपसे computer communication engineering versus data science engineering, और लास्ट में मैं कुछ बात करूंगा आपसे IT और CSE के बारे में भी। जो कंप्यूटर कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है और data science इंजीनियरिंग है, मेनली क्या है, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की Specialization ब्रांच है जो कि MANIPAL के द्वारा ऑफर की जाती है। तो इनके बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा और इनमें क्या-क्या डिफरेंस है, कैरियर opportunity क्या है, इसके बारे में भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। तो चलो शुरू करते हैं कंप्यूटर एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के साथ। तो देखो यार, कंप्यूटर एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग जो है मेनली ये इंक्लूड करती है आपको सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और साथ-साथ में इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग EC जिसे बोलते हैं। तो कहीं ना कहीं ये सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और साथ में इंक्लूड करता है आपको इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग को, और इसका जो कॉम्बो बनता है या इन दोनों के कोर्सेज को मिला के जो फील्ड तैयार होती है वो तैयार होती है कंप्यूटर एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग। तो कहीं ना कहीं आपको इसमें ईसी का भी जो पार्ट है वो देखने को मिलेगा। अगर मैं बात करूँ इसके प्लेसमेंट की, तो देखो ये स्पेसिफिक फील्ड है, एक फील्ड आपका सर्टेन हो जाता है। जैसे हम कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की बात करते हैं तो वो वास्ट फील्ड है, लेकिन कंप्यूटर एंड कम्युनिकेशन एक फिक्स फील्ड हो जाता है और आपको उस स्पेसिफिक फील्ड में ही जॉब मिलती है। स्केल की बात करें तो है प्लेसमेंट opportunity अच्छी है। मैं कंपनी की बात करूँ तो Google, Microsoft, Oracle, IBM, Intel, Samsung ऐसी जैसी बड़ी कंपनियां हायर करती हैं। मतलब इन सभी कंपनियों में भी क्या रिक्वायरमेंट होती है और आपकी करियर opportunity अच्छी है। अगर लाइक आप इस फील्ड में अच्छा करते हो, इस ब्रांच को लेके भी अच्छा परफॉर्म करते हो, तो आपका जो करियर opportunity है वो अच्छा है। और प्लेसमेंट वाइज भी ये ब्रांच क्या है, डेवलप हो रही है, तो इस ब्रांच की भी मांग मार्केट में आज के दिन में है। अगर मैं बात करूं data science इंजीनियरिंग की, तो देखो अगेन ये Specialization ब्रांच है कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का। तो ये मेनली इंक्लूड करता है कि जो कंप्यूटेशनल, जो हम कंप्यूटर से रिलेटेड मैथमेटिक्स है, स्टैटिक है, मैनेजमेंट है, डेटा कलेक्शन है, डिजाइनिंग है, स्टोरेज है, इन सभी चीज़ में फोकस किया जाता है इस स्पेसिफिक फील्ड में। बड़ी-बड़ी कंपनियां यहाँ भी आती है प्लेसमेंट के लिए, जैसे विप्रो, ओरेकल। और अगर future scope की मैं बात करूँ तो फाइनेंस, बिजनेस, हेल्थ सेक्टर, ये सभी में क्या opportunity है। आप अच्छा करते हो तो इन सभी सेक्टर में आप आगे जा सकते हो। data science मेनली क्या है, डेटा के साथ आप खेलते हो, या डेटा स्टोरेज की है, या डेटा सेफ्टी की बात है, या डेटा मेंटेन की बात है, तो आप उस स्पेसिफिक फील्ड में काम करते हो। तो कंप्यूटर कम्युनिकेशन और data science इंजीनियरिंग में यही मेनली अंतर है कि data science आपको डेटा के साथ खेलना है और कंप्यूटर कम्युनिकेशन में CSE के साथ साथ आपको कहीं ना कहीं आता है अटैक, अटैक मतलब साथ मिलता है आपको ईसी का। तो कहीं ना कहीं क्या है कि स्कोप देखो, आज दिन प्रतिदिन three G, five G development हो रहे हैं, नेटवर्किंग में डेवलपमेंट हो रहे हैं, तो दिन प्रतिदिन क्या है स्कोप आपका बढ़ रहा है। तो बहुत लोग क्या है कि कंफ्यूज होते हैं कि भैया हम ईसी लें, अगर ईसी लेते हैं तो ईसी की तो अब इस वीडियो में बात छोड़ देते हैं। जैसे हम भैया CC लेते हैं या भैया हम DS लेते हैं तो क्या हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, ठीक है। देखो प्राइम फोकस तो मैं कहूँगा कम बच्चों का होता है। अगर जिन बच्चों का इंटरेस्ट है कि मुझे इसी फील्ड में जाना है तो उनका तो प्राइम फोकस होता है। बहुत से बच्चों का ये प्राइम फोकस नहीं होता है। अगर उनके रैंक बेसिस पे उनको कंप्यूटर साइंस या IT नहीं मिलती है तो इन ब्रांचों के लिए जाते हैं। कंप्यूटर साइंस और IT की बात करें तो कंप्यूटर साइंस देखो भाई बादशाह है। कंप्यूटर साइंस में C S, C S C और सी ओ ई ऐसे तीन नाम आपको मेनली देखने मिलते हैं अलग अलग कॉलेजेज में। जो सी एस है हमारा सॉफ्टवेयर ओरिएंटेड है, मतलब सिर्फ सॉफ्टवेयर की चीज़ें उधर होती है। सी एस सी की बात करूँ तो सॉफ्टवेयर है और थोड़ा सा टच आपको हार्डवेयर का मिलता है। बाकी सी ओ ई है, इसमें सॉफ्टवेयर, थोड़ा सा हार्डवेयर और थोड़ा सा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग डिजाइन भी आता है। तो सी एस तो मानो कि एज ए पेरेंट है, मतलब वहाँ आपको नॉलेज थोड़ी थोड़ी हर चीज़ की होगी और उसके स्कोप के बारे में बात करने की तो ज़रूरत ही नहीं है। IT क्या है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी 80% सिलेबस जो है सी एस से मिलती है, ठीक है। बहुत लोग सोचते हैं कि अगर मुझे सी एस नहीं मिल रही है तो IT लेना चाहिए, या बहुत लोग का प्राइम फोकस होता है IT लेने का। तो देखो सी एस I T की सिलेबस 80% सेम है और बहुत सी कंपनियां, जो मैक्सिमम कंपनियां दोनों ब्रांच के लिए कॉमन आती है, प्लेसमेंट पैकेज ऑफर आपको सेम करती है। बहुत सी ऐसी कंपनियां जो एकदम आती है नहीं सी एस के ही बच्चे को लेना है, लेकिन IT के बच्चे को लगभग हर कॉलेज में सेम opportunity मिलती है। तो प्लेसमेंट वाइज बात करूँ तो कहीं कोई टेंशन नहीं है, 80% सिलेबस सेम है और कैरियर opportunity दोनों के लिए बराबर है। कई कॉलेज की मैं बात करूँ, मुझे मेरे कॉलेज में एक ईयर में याद है कि IT engineering की प्लेसमेंट ज़्यादा हुई थी कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के, ठीक है। तो आप ऐसा फिक्स नहीं कह सकते हो कि कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग बादशाह या IT की प्लेसमेंट ख़राब होगी या CC की ख़राब है या DS की ख़राब है, ऐसा कुछ नहीं होता है। अगर मैं कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की बात करूँ तो software engineer, software developer, system engineer, Java developer और आपको आता है कंप्यूटर प्रोग्रामर। वहीं IT की बात कर रहे हैं तो सिस्टम एनालिस्ट आते हैं हमारे, नेटवर्क इंजीनियर आते हैं हमारे, टेक्निकल सपोर्ट आते हैं हमारे, और उसके बाद हमारे आ जाते हैं प्रोग्रामर वगैरह। तो मोटा मोटी भाई साहब बात बराबर होती है। कैरियर opportunity आप देखते हो कहाँ ज़्यादा पैसा मिलता है, तो इस मामले में दोनों ब्रांच बराबर है। और दिन प्रतिदिन जैसे डेवलपमेंट हो रही है, डेटा साइंटिस्ट या data science जिसको बोलते हैं या data science जिसको बोलते हैं, उसकी भी डिमांड अच्छी खासी आज के टाइम में मार्केट में बनी हुई है। और कंप्यूटर और कम्युनिकेशन जो स्कोप है इसका दिन प्रतिदिन बढ़ने वाला है। अगर आप इस ब्रांच को भी कंसिडर करते हो तो आपके लिए कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। मैं उम्मीद करता हूँ इन चारों ब्रांच में डिफरेंस आपको क्लियर हो गया होगा। और मैंने देखा था कि CC और DS के बारे में बहुत कम डिस्कशन था, बहुत कम डिटेल था, इसलिए मैंने सोचा कि जो भी मेरे पास नॉलेज है या जो भी डिटेल है मैं आपके साथ शेयर करूँ। वीडियो पसंद आई तो लाइक करके जाना यार, सब्सक्राइब करना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।